सरदली बैठक में भाग लेने के बाद सपाक के राजसवा सांसद विश्वंभर प्रसाद निशाद ने खास बात चीत की है आपको सुनाते अफ़ानिस्तान को लेकर विदेश मंत्री एस जैसंकर की अगवाई में सरदली बैठक कोई क्या कुछ रहा राजसवा सांसद सपासे है विशंभर प्रसाद निशाद हमारे साथ सर आज के अगर बैठक की बात करें तो क्या कुछ रहा किन सरकार ने आज सरदली विदेश मंत्री जी के नित्वत्तिम बलाई थी इसमें विदेश मंत्री जी प्यूस गोयल जी और पार्लेमेंट एफेर्स जो है जो मंच पे थे यह लोग तीनों लोग थे आल अपोजिशन पार्टी के लिए रहे थे तो सभी लोगों ने विदेश सच्वी ने अपना पूरा प्रजेटर रखा कि कैसे कैसे हम लोग ने पंदा ताइक से देश के लोगों को निकाला किस कैसमेंस आया क्या है तो सारी बात हम लोगों ने बात रखी सबसे पहले हम लोग ने बदाय दी कि अपने वायुशने के अधिकारियों को अपने एर-इंडिया के इदिकारियों को पाहल को जिनोंने अपनी जान हजनी में लेकर कि अफगानिस्तान के काबूल में अपना ऐह क्म अच शरय कि और लोगों को ला तालिवानी हमले में जो सहीद हुए हमारे देश के लोग उनको सद्धान्यले प्राष्पित करते हैं यह सारी बाते हम लोगों ने रखा और जो वहां परियोज्ञाएं हमारी 500 करी परियोज्ञाएं चल नहीं हैं फसी हुई हैं उनका क्या होगा लोगों ने पूछा जो पास पाकिस्तान और चाइना दोनों सपोट कराने हैं दोनों हमारे विरोधी हैं इसलिए हमको अपनी सीमाओं पर टाइड व्यूवतर रखनी जब तक सीमाओं नहीं रहेंग तो हमारा समुखी नहीं पर इसपर करना चाहिए और जो हमारे देश को लोग फसे हैं अभी फसे हैं उनके परवार के लोग चीग रहे हैं, हमारे यूपी के लोग हैं, हमारे पुरे देश के लोग हैं, हरकोने के लोग हैं और वो लोग कहने हैं कि आस लगा हैं कि कब हमारे वहां तो कोई टेलीफोन है ना इंटरनेट है ना कोई ब्यूस्ता है उनके पास पता नहीं कहां पे है किसे स्थित में हैं तो हमारे देश के पधानमंति जी को इसमें अपनी बात रख करके उनको भरोसा दिलाना चाहिए कि कोई भी हमारा भारती जो है अफगानित्ता में फसा है जो कोई किसी खतरा नहीं होगा और हम उनको सुरच्टि जाने काम करें जिस सरकार जिस तरह इस जब मानिजे कोई विदेश नीती है जहां पे कोई शंकट का मामला है तो पूरा भी पच्छ साथ में है लेकिन सरकार को अपनी नीती स्पष्ट करना चाहिए और माननी पधानमंती जी के लिए मांगिया एलोपी ने कि माननी पधानमंती जी को वैठक में आना चाहिए था पहले भी जतने विदेश के मामले हुए तरडल वहरी बाजपेजी ने सरवदली मीटिंग लिया, आल पार्टी मीटिंग लिया, मनमहुन सिंगी ने आल पार्टी मीटिंग लिया तो यही सवाल विपस्की लोगों ने रखा और उन्होंने का कि हम लोग सब साथ में हैं जो अब इस्तिति और अफगानिस्तानी क्रिटिकल हो रही है क्योंकि 31 की जो डेडलाइन थी अफ्तालिवानियों ने भी अमेरिका डेडलाइन दे दी एक अधिस तक सेना बापर जाएं तो ऐसे में किस तरह किस्तिति आप देखते हैं कि सारे लोगों क्रेस्क्यू कर पाना क्य अधिया बनाये रखते हुए और कैसे कैसे इंजाम करना है एक विदेश नीत कूट नीत के तहट वहां पर अपने लोगों को बचाने का काम करें कैसे क्या करते हैं वह सरकार की नीती है उसमें हम लोग चाहते हैं विपच्छ साथ में कोई इसका बिरोद नहीं करना विपच अधिया ने सुझावदेव चुकी लगातार जो है तालवानियों ने जिस तरह से वहां कब्जे किये वहों को मारधार किया वहां से आने नहीं दिया और अमिर की सेना ने एरपोर्ट को कब्जा में रखा उनकी सायोग से बाहर लोग आ रहे हैं तो सब लोगों ने कहा कि हम लोग साथ में हैं लेकिन जो लोग हमारे फासे हैं उनको वापस लाना चाहिए अब हमको चुकि भारत से लगा हुआ अफगानिस्तान है तो ज्यादा अपनी सीमा को इलट करना चाहिए चुकि तालिवान जब अफगानितन कर सकता है उनके आदमी खतियार आ गए चाहिना पाकिस्तान सर Auray भी कर सकता है इसलिए हम को जयेदा शिंवां पर सुनका होई कि अकर अपर भार्यां हूए थी कि कि स सनी को तालीबाानियों को सारे पाधिस्तान कस्मीर करना चाहता है किया इसे लेकि और इस में गया पाकिस्तान के दो सांस्वतों साथ जो साथ तौर्प कह रहे थे कि विपक्षी तरफ से भी सुझाओ जरूर दिये गए लेकिन सुरक्षा का मामला है तमाम लोग जो अफगानिस्तान में फसे हुए उन्हें रेस्क्यों करना जरूरी है हलाकि सरकारी से लेके पहल कर रही है अच्छा होता अगर मीटिंग को खुद परधान मंत्रिया के ब्रीफ करते हैं कैमरा मैं दीपक सार्माट साथ अमिद दुबे के न्यूच दिल्ली